ओम्शी महाप्रग्य गुरवेरा महा जिसके सांसों में रहता है शास्वत शांती का स्पंदन उस महाप्रग्य को वंदन सत्य अहिंसा अने कांत को अर्पित जिसका तन्मन उस महाप्रग्य को वंदन जिसके सांसों में रहता है शास्वत शांती का स्पंदन उस महाप्रग्य को वंदन हमारा जगत परिवर्तन सी जगत सब कुछ बदलता है अवस्थाएं भी बदलती है मान्सिक्ता भी बदलती है परिष्थितियां भी बदलती है यदि कोई मनुष्य यह मान कर चले कि मैं तो हूँ वैसा ही रहूंगा इससे बड़ा कोई असत्य नहीं है इसे बड़ी कोई घ्रांती नहीं आज हूँ वैसा ही रहूँगा इस पर किशी का अधिकार नहीं आज कोई रिक्ती पचीश वर्ष का है और बहुत सोचे कि मैं हूँ वैसा रहूँगा जब साथ सतर का बनेगा तब देखेगा कि एक एक शीदी ठहर ठहर कर उतर नहीं हाथ में गेडिया भी चाहिए वैस श्वयम निर्ड़े कर ले कि वैसा नहीं रहूँगा जब तीस चालिस वर्ष का था और सारा काम का व्यापार करता था सब पर अधिकार था अब सतर वर्ष का हो गया काम डेटे करने लग गए और भ्यापार का अधिकार उनके हाथ में आ गया तो वैं कैसे सोच सकता है कि मैं चारीस वर्ष का हूँ सारा मेरे अधिकार में है अधिकार अधिकार में ही रहे गा ये सोच नहीं सकता नहीं सोचना चाहिए परिवर्टन सी जगत की परिवर्टित होती हुई ब्यवस्थाओं परिष्थितियों और सारीरिक और मानसिक संगरचनाओं के वज्जे कोई ब्यक्ती ये सोच ले कि ये सब कुछ ऐसा ही रहेगा तो फिर आप स्वेम नेड़े कर ले कितना सत्य है और कितना असत्य है कितनी यथार्ष है कितनी ब्रंती है मेरा मानना है कि भविश्य दर्शन हर ब्यक्ती को करना चाहिए प्रती दिन का करे तो बहुत कथिन बात है कि कल क्या होगा बहुत कथिन बात होती है पर अगले वर्ष में क्या होगा ये तो होना चाहिए और ये भी कोई नहीं करें तो साथ वर्ष बाद क्या होगा सतर वर्ष बाद क्या होगा असी वर्ष बाद क्या होगा ये अवश्य करना चाहिए क्योंकि उस अवस्था में स्वयंकी शक्तियां भी कम हो जाती है, अपेक्सा भी बढ़ जाती है, सापेक्स्ता बहुत बढ़ती है, दूसरों पर निर्फर रहने की बात भी बनती है, एक प्रकार से जाने अंजाने परावलंबन की स्थिती भी आती है, उस समय कैसा हो, क्या हो? शायद यह तो नहीं सो सकते के उस समय भी मेरी सरीर के सकती ऐसी ही रहे जो आच चालीस वर्स में है, कोई विशेश प्रयोग करे तो हो भी सकता है, पर एक सामान बात हम नहीं मान सकते इसको, उसमें साधिरिक्स्तिती में तो अंतर आएगा, किन्तु मान शीक्स्तिती और भावात्मक्स्तिती वे और अधिक अच्छी रहनी चाहिए, यह हमारे भाविश्य दर्शन का एक विशा है, और साधिरिक्स्तिती में भी कुछ हमें सोचना चाहिए, हम पहले साधिरिक्स्तिते से लिए, कि जो व्यक्ति, चालीस वर्स तक या चालीस वर्स के बाद पचास वर्स तक अपने स्वाष्थ का ध्ञान रखता है, तो फिर भविश्य में भी उतनी कितिनाई नहीं होईए, और स्वास्थ का ध्धान जो रखता है वे दो तीन बातों पर ध्धान देगा पहला ध्धान होगा आहार कैसा हो आहार कैसा हो ऐसा आहार ने हो कि जो जल्दी बुढ़ा पलाए शक्तियों को कम करे आहर दोनों प्रकार का हो सकता है एक आहर यह है जो बुढ़ा पे को की गति को धीमा करता है जल्दी नहीं आने देता और एक प्रकार का आहर वह है कि बुढ़ा पे को बुलाता है यह निर्ने करना चाहिए कि मेरा आहर कौन सा है बुढ़ापे को धीमी गती देने वाला है या बुढ़ापे को बुलाने वाला है बहुत ज़्यादा मात्रा में खाएगा तो ये जो फ्री रेडिक कर देंगे कुछ ऐसे आहार के परमानू है जो नियम को नहीं मानते फ्री रेड़े और वे उन लोगों के ज़्यादा होते हैं तो ज़्यादा काते हैं ये परमानू सदीर को बहुत जल्दी दिकरित बनाते हैं बुढ़ापे को लाते पहला ध्यान है कि आहार कितना सैयत और सीमित हो और जहां तक कि मैंने अनुहों किया है मैं उपवास की अप्रिक्सा उनो दरी को ज़्यादा महत्व देता हूँ उपवास का महत्व हैं पर मेरी डिष्टि में अनेक कारणों से उनो दरी का ज़्यादा महत्व हैं उपवास एक दिन किया छुटी हो गई उनो दरी है वह बाहर है मासिक है उपवास बाहर है मासिक नहीं हो सकता चाहे तो कोई एकासन करें चाहे उपवास करें सबको जहन देना है एकासन करें और उसमें भी इतना खाएं कि दो तीन वार कसा एक बार में पूरी हो जाएं तो यह तो एकासन क्या बिमार होने का एक तरीका हो गए उनो दरी यह इतना बड़ी आएक तत्व है कि इससे स्वास्ते भी अच्छा रहता है मन भी प्रसन रहता है और साथ में सयम सदता है उपवास में सयम नहीं सदता त्योंकि नहीं खाना है बस नहीं खाना है त्याक कर लिया खाने का खाने के लिए बैठे और ने खाए हुआ संयम की कसोटी होती है बहुत कटिन काम है इसलिए बहुत लोग कहते हैं कि आहर का संयम नहीं हमें तो उपवास करा दो अपनी कमजोरी प्रिकट कर देते हैं तो उनुदरी ये असी वरस तक भी सक्तियों को ख्षीन नहीं होने देती और जो बहुत खाएगा वे असी तो दूर की बात है साथ में भी कमजोर बन जाएगा तो पहला जो सैयम है नियंतरन है वे है उन्हों दरीका अभ्यास रहे तो फिर असी वरस सामने के असी वरस तक में जाऊंगा या जाऊंगी तो कोई चिंता की बात नहीं है मेरी सक्तियां काम करती रहे तो उस अवस्था के लिए एक प्रारम सही अच्छा संकल्प जब से समझ पकड़े तब से एक संकल्प कि उनों दरीका अभ्यास करना है आईरवेद का सिद्धान सब लोग जानते हैं प्रशिद्धे उनों दरी और आईरवेद का जो अहर का विवेक ये कही बात है उस उनों दरी के अच्छी रह क्या हो जाती है कि जितनी भूख है उससे आदा खाओ पच्चास प्रतिसत खाओ उनों दरी का बहुत सुंदर प्रयोगी पच्चास प्रतिसत खाओ तो कारण इसका एक बिज्यानिक वैक्चा है कारण की खाने के बाद बायू बनेगी पेट भरकर पूरा खा लिया तो फिर बायू को आवकास नहीं तब कहते हैं कि पेट फटता है आंते फट रही है अफारा आ रहा है ये सारी बाते फिर सामने आते हैं और पचीस प्रतिसत पानी प्योगे तब पेट फूलेगा तो पचीस प्रतिसत तो पानी के लिए पचीस प्रतिसत जो हवा बनती है गेस बनती है भायू उसके लिए और पचास प्रतिसत भोजन ये एक संतुलन है सामन जस्य है ऐसा है तो साइट बहुत सारी बीमारियां दूर रहेगी ने पेट ठटेगा ने कोई अफारा होगा और ने और कोई समझ्चा होगी ये उनोदरी की जख्या है उनोदरी किसको मनें? कि आदा खाए सामनी बासामतों ये कहते हैं दो कोवा कम खाओ अब दो कोवा कम खाने से तो क्या होगा? दस कोवा कम खाओ, दस कोवा कम खाओ तब काम बनेगा तो ये उनोदरी की अच्छी व्यक्श्या है कि पचास प्रथिशत खाओ, 아udah खाओ, आदे भूखे रहो याः भूखे इसलिए रहो एक बार लगेगा भूख है जैसे ही बायू बनेगी रिपानी की होगे एकदम लगेगा पूरा भोजन हो गया श्वेंग अनुभव कर सकते पहला जो बीवेक पहली जाग रूखता वह यह है अगर मुझे अस्ती बरस तक जीना है और स्वस्त होकर जीना है तो पहला उसका ब्रत संकल्क होगा उनोदरी का अभ्याश दूसरी बात कर स्रम निष्ठा स्रम निष्ठा जिस प्यक्ति में स्रम निष्ठा है वह स्वस्त रहेगा सरीर से वीर मन से भी स्रम करने से जी चुराता है बहुत बड़ी समश्या है संस्कित साहिती में एक बाकि आता है आलस्यम पर्मो सरीर अस्तो महारी आलस्य है पर सरीर के भीतर रहा हुआ महासर्प्तिरु है बहुत छोटा सा सामन्य साधान बाकिय लगता है मैंने इस पर जब अनुक्रेक्षा की चिंतन किया तो लगा भोट गंभीर वाकिया है जो व्यक्ति आलसी है स्रम नहीं करता वैं सरीर के प्रति उदासीन है स्वाष्ट के प्रति उदासीन है स्रम किये बिना कोई भी सरीर का अव्यो स्वस्त नहीं रह सकता सब को प्राणबायू की जरूरत है oxygen की जरूरत है और अच्छी रख्ट संचार पनाली की जरूरत है स्रम के बिना ये सारी बाते नहीं होते घृदे को स्रम भूत प्री है जो स्रम करता है घृदे उसका अच्छा रहता है हार्ट की क्रिया ठीक होती है लीवर की क्रिया ठीक होती है सब की क्रिया ठीक होती है सब को स्रम की जरूरत है लोग कहते हैं कि जब तक घर में गट्टी चलती थी इस तरियां बिमार कम होती थी अब गट्टी चलाना बंद कर दिया आटा पिसना बंद कर दिया और बिजली की चक्की में आता पिसाना शुरू कर दिया एक काम तो यह हुआ कि उसका सत्वनस्ट होने लग गया आते में प्राण तत्व है चोकर चोकर अब चोकर तो सरा निकल जाता है पीछे तो कोई नीरस भाग रहता है जो व्यक्ति चोकर का भोजन करता है चोकर बिना का भोजन करता है वस्पष्ट निर्ड़े कर सकता है कि दोनों में कितना अंतर दिन रात का अंतर होता है पर बैद नहीं होता एक तो यह हो गया फिर पानी लाना आदी स्रम बहुत करती थी मही लाएं तो साइट कम दबा लेती थी आज स्रं कम हो गया कुछ तो बड़पन के कारण हो गया बड़ा आज में काम कैसी करे हो सकता है कि संवनियों में भी आ जाये हम बड़ी हो गया इम स्रं कैसे करे अच्छा नहीं लगेगा चोटी संवनियां क्या समझ healthy यह उल्टी अवधार ना हो गई कि स्रम, स्रम निष्ठा स्रम निष्ठा को ब्याभारिक रूप में इतना माने कि एक ज़क्ती के लिए प्रती दिन कम से कम चाहर पांच किलो मिटर जितना घूमना जरूद अगर आठ नो करें तो बहुत अच्छी बात है स्वास्थी के लिए आठ किलो मिटर नो किलो मिटर रोज घूमे इतना नहों सके तो चाहर पांच तो होना ही चाहिए अगर कोई ये प्रातर ब्रह्मन तो नहीं करता और प्रातराश करता है तो सायथ सरीर के साथ ज्याय नहीं होता सरीर स्वयं कहेगा तुम भूल कर रहे हो प्रातर ब्रह्मन तो किया नहीं प्रातराश या निनास्ता कर रहे हो ये तुम भूल हो रही है दूसरा विखल्प है कि कोई इतना नहीं घूम सके या अवकास नहीं मिले तो उसकी पूर्ती आसन प्रानायाम के द्वारा की जाए आसन प्रानाया बीश मुनित पचीश मिनीत आधा घंता आसन प्रानायां में लगाए तो फिर वस्त्रन की पूर्ति हो जाती है और सब अविवों को अपना पोशन मिल जाता है पोशन जिस बच्चे को पोशन नहीं मिलता वे बच्चा पनपता नहीं है जिस हिश्य को गुरु का पोशन नहीं मिलता वे शिश्य भी पनपता नहीं तो हम ही कह सकते हैं कि जिस अव्यव को स्रम का पोशन नहीं मिलता वे अव्यव भी पनपता नहीं नहीं पनपता वे अव्यव सब को पोशन की जरूरते है पोशन मिलता है स्रम के द्वारा आलस्य के द्वारा कभी नहीं मिलता इस सारे संदर में देखे तो ये वक्त कितना मोजू है कितना उप्यूक्त है कि आलस्य मनुश्यानम सरीरस्थो महारिफू सरीर में बेथा हुआ बड़ा सत्रु को ने आलस्य है जो सरीर में बेथा है एद्वस्मनी पादरा जो अपने भविशे को देखेगा कि मेरा भविशे उज्वन रहे अच्छा रहे सुन्दर रहे उस ब्यक्ति को सम निष्ठा को महत्व देना आवश्यक है आलस्य बिल्कुल ने हो आलस्य नहीं आलस्य में बहुत सारी बाते ऐसी ही चली जाती है जो काम कर सकता है कि लो मेरा काम कर दो कर सकता है वह दूसरे से क्यों कराई नहीं कर सकता है तो सायोग लिया जा सकता है जो कम स्वेंग कर सकता है वह दूसरे से क्यों आलस्य आदमी पेर के नीचे पड़ा था और उदर कोई जा रहा था आज मी उससे बुलाया बुला कर कहा कि देखो ये जामून का फ़ल है जामून है पास में पढ़ाये मुझे हाथ में रे दो जिससे मैं इसको खा दूँ उसने का बले आजमी तुम स्वेंग कर सकते हो मुझे बुलाया मुझे खोटी करें कैने, क्रिपा करें मैं नहीं कर सकता मलाज वे था दे दिया हाद प steadily नीचे पड़ा था दे दिया उटा कर जाने लगा, अरे अभी कहां जा रहे हूँ कह जामन दे दिया नहीं नहीं मेरे मूँ से गुटले और निक जा रहे हूँ इस प्रकार की जो एक मालसी मनुवरिती होती है कि जहां अपने सरीर के वियों का भी उपयोंग नहीं करता कोई काम नहीं करता वह ब्यक्ति ने सरीर से स्वस्थ रहता और ने मन से स्वस्थ हो शक्ता तो स्रम सरीर के लिए जरूरी और सरीर के लिए जरूरी इसका मतलब मन के लिए भी जरूरी. जब स्थरम ठीक नहीं है, रक्षण्चार ठीक नहीं है, अव्योव ठीक नहीं है, तो मन तो उन पर निर्वर रहने वाला है, वेज़ स्वस्त कैसे रहेगा? ने सरीज स्वस्त, ने तंग स्वस्त, ने मन स्वस्त. हमारा गेरा स्वस्त कार हो जाए, स्रम निष्ठा पेदा हो जाए, जो भष्ष्य का दर्सन करी, पहला सुप्त्र उनो दरी का अग्जास, तो दूसरा है, कि दिन में चार पांस किलो मिटर तक घूमने का अग्जास, जो नहीं कर सके, उनके लिए आदा घंटा पौन घंटा आसम तरनायाम का अभ्याश, जो समर्थ हैं, समय हैं, उन्हें तो घूमनार ये दोनों ही करने चाहिए, जो समर्थ नहीं हैं नहीं कर सकते, उनको ये करना चाहिए, कुछ नए ब्यायाम भी जुड़े हैं, साइकिल चलाने का जो अभ्यास है, ये घूमने की पूर्ती करने वाला अभ्यास है, कि लेटकर साइकिल चलाता है, साइकिल की मुद्रा में वह अपना करता रहता है, तो जो नहीं चल सकता, दस मिनित ऐसा करे, तो वह काम पूरा हो जाएगा, ये भी कल्द कोजे हैं, तो स्ट्रम निश्था, तीसरा है, ब्यवहार, ब्यवहार, साथ में रहना है, और साथ में रहते हुए, सब के साथ, अच्छे संबन्द और अच्छा ब्यवहार, तो जो प्रशिक्षन चला, उसका समापन, उसका उप्षंगहार, उसकी निश्पत्ती या निश्कर्श ये है, कि जो कुछ सीखा पढ़ा है, वे भविष्य के लिए, भविष्य प्रबंधन के लिए, उसका उप्योग करना शुरू कर, तो एक अच्छा भविष्य का प्रबंधन होगा, भविष्य उज्वल होगा, सुन्दर होगा, और मन में वे, गुरुदेव का एक बख्य, दोहराते रहो, संग के लिए कहा था गुरुदेव ने, पहरे व्यक्ति का भी एदिकार है, हर व्यक्ति दोहरा सकता है, कि सुब भविष्य है सामने, मेरे सामने सुब भविष्य है, हम तो उप्योग कर सकते हैं उस बक्ते का, बहुत अच्छा कर सकते हैं, कि मेरे सामने सुब भविष्य है, इसका उपयोग करो उपयोग के लिए जो करनी है वे कारिय करो तो मैं मानता हूँ कि ये जो एक बड़ा अनुष्ठान हुआ है उसका बहुत फल मिलेगा और जो कारिय करता है प्रवचन कार है या क्या कार है समाधान कार के कराने वाले है उनका भविष्ठे दोसरों के भविष्ठे का उज्वल भविष्ठे का भी हेतू बनेगा इसलिए ये समायोजन संपनता के साथ इसकी संपनता के साथ एक संकल्प लेना है और संकल्प यह है कर सुब भविष्ठे मेरे सामने सुब भविष्ठे और मैं सुब भविष्य के लिए जो चतु सुत्री का रिक्रम प्रस्तूत किया गया भी चार सुत्रों की वेख्य की गई उनो दरीका अभ्यास पहला उनो दरीका अभ्यास और स्रम निष्ठा सेवा सहयो साफिक्ष्टा और एकत्वानु भूति ये सामने रहे तो सुब भविष्य में कोई संदे नहीं करे और वह इसको दोहरा सकता है कि सुब भविष्य है सामने हम सुब भविष्य की कल्पना करें धर्मसंग का सुब भविष्य और साथ में धर्मसंग के सदस्यों का जो धर्मसंग के लिए अपनी सेवाए जीवन लगा रहे हैं उनका भी सुब भविष्य और सुब भविष्य के लिए हमारे संकल्पों का विकाश ओम ओम्श्री महाप्रग्य गुरुवे नमा गुरुवे नमा गुरुवे नमा सब्सके छुरुवे नमा